फसल बर्बाद हो गई है, पशुधन मर रहे हैं और भूख बढ़ रही है क्योंकि बार बार सूखा हॉर्न ऑफ अफ्रीका को प्रभावित करता है। हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहाँ है? हॉर्न ऑफ अफ्रीका कौन से देश बनाते हैं? हॉर्न ऑफ अफ्रीका में सूखे की स्थिति क्या है? क्या हॉर्न ऑफ अफ्रीका हमेशा सूखे से ग्रस्त रहा है? इस वीडियो में हमें इन सभी सवालों का जवाब मिलेगा। सबसे पहले हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। अफ्रीकी मुख्य भूमि के पूर्वी भाग में स्थित horn of Africa, Ethiopia, Eritrea, Somalia और Djibouti से बना है। व्यापक परिभाषाओं में केन्या, सूडान, दक्षिण सूडान और युगांडा के हिस्से या सभी शामिल हैं। देशों का समूह peninsula के ऊपर एक सींग जैसा भूभाग बनाता है। इसे सोमाली peninsula के नाम से भी जाना जाता है। यह पूर्वी अफ्रीका में एक बड़ा peninsula है और दुनिया का चौथा सबसे बड़ा peninsula है। यह रेड सी की दक्षिणी सीमा के साथ स्थित है और गार्डाफुई चैनल, अदन की खाड़ी और हिंद महासागर में सैकड़ों किलोमीटर तक फैला है और पश्चिमी एशिया के अरब peninsula के साथ एक समुद्री सीमा साझा करता है। इस क्षेत्र ने 1981 के बाद से अपनी सबसे शुष्क स्थिति दर्ज की है। अक्टूबर 2020 से लगातार तीन मौसमों के लिए इसे आवश्यक मात्रा में वर्षा नहीं मिल रही है। विशेषज्ञ जलवायु परिवर्तन सहित कई कारणों का हवाला देते हैं। बारिश नहीं होने से भयंकर सूखा पड़ा है। बदले में, सूखे ने व्यापक फसल विफलता और पशुओं की मृत्यु की उच्च दर को जन्म दिया है। अनाज का उत्पादन तेजी से बंद हो गया है और अब तक 1.5 मिलियन से अधिक पशुधन मारे जा चुके हैं। सुरक्षित पानी और स्वच्छता तक पहुंच की कमी ने जलजनित बीमारियों के खतरे को भी बढ़ा दिया है। हॉर्न ऑफ अफ्रीका में अकाल पड़ रहा है। हॉर्न ऑफ अफ्रीका पिछले 40 वर्षों में सबसे भीषण सूखे का सामना कर रहा है। संयुक्त राष्ट्र का कहना है कि हर दिन लगभग 13 मिलियन लोग भूख के संकट से जूझ रहे हैं। विशेषज्ञों ने चेतावनी दी है कि यह क्षेत्र पहले से ही तबाही के कगार पर है और समय भी समाप्त हो रहा है। इस क्षेत्र में लगभग 5.5 मिलियन बच्चों को तीव्र कुपोषण और अनुमानित 1.4 मिलियन गंभीर तीव्र कुपोषण से खतरा है। और स्थिति केवल और खराब होने की उम्मीद है अप्रैल 2022 तक और बारिश नहीं होने के कारण। हॉर्न ऑफ अफ्रीका हमेशा से सूखे की चपेट में रहा है। Somalia के 2011 के अकाल में अनुमानित 250,000 लोग मारे गए, जिनमें से आधे बच्चे थे। 2017 तक देश भर में 6.3 मिलियन लोगों को तीव्र भूख संकट का सामना करना पड़ा। अब तक लगभग 100,000 लोग, विशेष रूप से मध्य और दक्षिणी क्षेत्रों में, अपने पशुओं के लिए भोजन, पानी और चारागाह की तलाश में अपना घर छोड़ चुके हैं। यूनिसेफ का अनुमान है कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका में जरूरतमंद लोगों की संख्या ग्रीस और स्वीडन की संयुक्त आबादी के लगभग बराबर है।
संयुक्त राष्ट्र विश्व खाद्य कार्यक्रम अगले कुछ महीनों में 45 लाख लोगों की तत्काल जरूरतों को पूरा करने के लिए 327 मिलियन डॉलर की मांग कर रहा है। यूनिसेफ जून 2022 के अंत तक बच्चों और उनके परिवारों के लिए एक आपदा को रोकने के लिए 123 मिलियन डॉलर की अपील कर रहा है। विशेषज्ञों का मानना है कि अन्य देशों की मदद और जीवन स्तर को नवीनीकृत करने के लिए क्लाइमेट रेजिलिएंट प्रयास पूर्वी Africa में स्थिति को सुधारने में मदद कर सकते हैं।